नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है अतुल्य संसार में। अतुल्य संसार आपकी खबरों का संसार। यह संसार आपका अपना संसार है। इस संसार में आपको आपकी चीजें मिलेगी, आपकी खबरें मिलेगी, आपके परिवार की बातें मिलेगी, देश की बातें मिलेगी, विदेश की बातें मिलेगी, राजनीति की बातें मिलेगी। साथियों, अतुल्य संसार आप सबके लिए यही प्रार्थना करता है कि आपका दिन मंगलमय हो और आपका भविष्य उज्जवल हो। साथियों, बताते हुए मुझे बड़ा हर्ष हो रहा है कि अतुल्य संसार के स्टूडियो में आज राजस्थान के उभरते हुए नेता योगेश नागर जी हमारे बीच में मौजूद हैं। ये यूथ कांग्रेस में भी रहे हैं और अभी राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी में भी इन्हें सचिव बनाया गया है। तो ऐसी शख्सियत हमारे बीच में मौजूद है। तो आज हम इसी शख्सियत से इनके राजनीतिक संघर्ष की बातें करेंगे, बातें करेंगे हम राजस्थान सरकार की, बातें करेंगे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की योजनाओं की और बातें करेंगे इनके चुने हुए क्षेत्र बगरू की। हमारे बीच मौजूद हैं योगेश नागर जी। योगेश जी, मैं आपसे कुछ सवाल करना चाहता हूं। पहले तो मैं आपसे यह पूछना चाहूंगा कि राजनीति का जो सफर आपने तय किया है, इस सफर के क्या मायने हैं और राजनीति की प्रेरणा आपको कहां से मिली? कि रा, राजनीति में आप आना चाहते थे बचपन से, कोई आपके परिवार में कोई राजनीति में सक्रिय रहा या किसी पद पे रहा, तो यह प्रेरणा आपको कहां से मिली राजनीति में?
नमस्कार साथियों, आशीष जी मैं बताना चाहूँगा, ये प्रेरणा मेरे स्टूडेंट जीवन में ही आ गई थी मेरे अंदर। जब मैं स्कूल से पास आउट हुआ तो मैं राजस्थान विश्वविद्यालय में आया और मैंने देखा यहाँ पे इलेक्शन का जो सिस्टम था, युवाओं में जो छोटे छोटे युवाओं में जो जोश जो देखने को मिला, वो कहीं ना कहीं वो जोश मेरे अंदर भी भरपूर था और उस चीज़ को मैंने देखा और मैंने किया भी और काफ़ी युवाओं के साथ में मुझे सीखने को मिला। तो मेरे को कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि प्रेरणा मुझे एक युवा को देख करके ही वो प्रेरणा मुझे मिली।
आपको युवाओं से प्रेरणा मिली। आपने स्कूली शिक्षा जवाहर नवोदय विश्वविद्यालय, सॉरी जवाहर नवोदय विद्यालय से की, जो कि सपना था राजीव गांधी का। राजीव गांधी ने एक सपना देखा कि देश का युवा पढ़े लिखे और इतनी ऊंचाइयों पर पहुंचे कि देश को बुलंदियों पर पहुंचाए, क्योंकि ये कांग्रेस की देन थी। राजीव गांधी कांग्रेस के प्रधानमंत्री थे और इतनी युवा और अच्छी शख्सियत थे कि जिनका लोहा आज भी हिंदुस्तान में ही नहीं विदेशों में भी माना जाता है। तो राजीव गांधी की सोच से निकलकर जवाहर नवोदय से जब आपने पास आउट किया, मैं थोड़ा सा डिटेल में जाना चाहूंगा कि जवाहर नवोदय में आपको किस तरह की शिक्षा मिली, आपने वहां क्या सीखा और आप वहां से निकलने के बाद उसका कितना फायदा हुआ जवाहर नवोदय की शिक्षा का आपको?
देखो, जवाहर नवोदय विद्यालय का मैं आपको चेन प्रोसेस समझाता हूँ। उसमें एक बच्चा फिफ्थ क्लास में एग्ज़ाम देता है और उस एग्ज़ाम में काफ़ी हज़ारों बच्चे उस ज़िले में बैठते हैं और ये जवाहर नवोदय विद्यालय हर देश के हर ज़िले में है। और उसमें जब बच्चा फिफ्थ क्लास में उसका कंपटीशन एग्ज़ाम होता है और उसमें चयन होता है, तो वो चयन प्रोसेस आज तक दुनिया का मैं सबसे अच्छा प्रोसेस मानता हूँ, फेयर होता है वो। और उसमें सिक्स स्टैंडर्ड में बच्चा पास होकर के ट्वेल्थ तक की जो शिक्षा है वो जवाहर नवोदय विद्यालय में लेता है। तो आज हमारे ऑल ओवर इंडिया में अगर मैं नवोदय विद्यालय की बात करूँ तो नाइन सिक्सटी, नौ सौ साठ नवोदय विद्यालय हैं, जिसमें लगभग देश के अंदर जो एल्यूमिनाई हमारी है वो करीबन 20 लाख लोगों की एल्यूमिनाई है, जिसमें देश में हमारे साढ़े चार सौ के आसपास में आईएएस ऑफिसर है और करीबन डेढ़ लाख के आसपास में डॉक्टर है। तो ये दुनिया की सबसे बड़ी एलुमनाई है और सबसे बड़ी स्कूल चयन प्रोसेस है। तो इसी में बच्चों में क्या होता है कि जो स्किल डेवलपमेंट है वो फिफ्थ से और ट्वेल्थ तक के जो सिक्स से ट्वेल्थ तक के बच्चों में जो डाला जाता है वहाँ पे, तो वो इंडिपेंडेंट बच्चों को जो बनाते हैं और जो उनके अंदर स्किल्स और जो कॉन्फिडेंस आता है वो कहीं ना कहीं जवाहर नवोदय विद्यालय बच्चों में ज़्यादा देखने को मिलता है। और जो इसमें ज़्यादातर बच्चे ग्रामीण परिवेश से होते हैं और उसमें सारे बच्चे काफ़ी अच्छे और इंटेलिजेंट होते हैं।
बिल्कुल आपने सही बात कही और हमने देखा भी है, क्योंकि जवाहर नवोदय से निकले हुए स्टूडेंट आज ब्यूरोक्रेट्स में अब ऊंची ऊंची पदवी पर हैं, आईएएस हैं, आईपीएस हैं, डॉक्टर्स हैं और भी कई सरकारी सेवाओं में अपना योगदान दे रहे हैं। राजनीति के क्षेत्र में भी जवाहर नवोदय से निकले हुए कई विद्यार्थी ऊंची बुलंदियों पर पहुंचे हैं, तो उसी बुलंदियों के रास्ते पर आप चलते जा रहे हैं। मेरा अगला सवाल आपसे यह है कि आप राजनीति में, छात्र राजनीति में आपका पदार्पण हुआ, तो छात्र राजनीति में पहले आपने एनएसयूआई में आप पदाधिकारी रहे, उसके बाद राहुल गांधी की एक मुहिम से आप जुड़े। जैसा हमने आपके बारे में पढ़ा, आपकी जीवनी में देखा कि राहुल गांधी की मुहिम से आप जुड़कर आपने यूथ कांग्रेस का चुनाव लड़ा, तो उस चुनाव का क्या अनुभव रहा और राहुल गांधी जी ने जो चुनाव की एक मुहिम चलाई यूथ को आगे लाने की, तो उस यूथ से निकलकर आप आज राजस्थान में अपना एक चेहरा, अपने आप को कामयाब साबित कर पाए, तो उस मुहिम का आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ा?
देखो, जो राहुल गांधी का जो सिस्टम था, यूथ कांग्रेस का जो प्रोसेस था, वो वाकई में युवाओं में काफ़ी तारीफ़ काबिल था। और जिस सिस्टम से आज युवा आए और युवाओं का हमारे संगठन में जिस तरीके का इलेक्शन होता है, और उस युवा यूथ कांग्रेस से निकले हमारे काफ़ी जो साथी है, आज एमएलए हैं, एमपी हैं, बड़े अच्छे अच्छे पदों पर हैं, चाहे बोर्ड के चेयरमैन हो। आज मैं भी यूथ कांग्रेस से निकला हुआ हूँ। आज प्रदेश की मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी है, मुझे प्रदेश सचिव बनाया। तो आज कहीं ना कहीं वो यूथ कांग्रेस में ग्राउंड लेवल पे जो काम किया हमने, बूथ लेवल पे जो काम किए, लोगों को जो जोड़ा है, तो एक छोटे सिस्टम में रहते हुए बड़े काम करना, तो वो यूथ कांग्रेस में सीखने को मिलता है। और यूथ कांग्रेस में हमें अनुशासन सीखने को मिलता है, एक विचारधारा जो है कांग्रेस पार्टी की वो सीखने को मिलती है। तो एक छोटे स्तर पर जो एक नेता बनाया जाता है वो यूथ कांग्रेस को मैं मानता हूँ कि छोटे स्तर पे ही उसको इतना सिखाया जाता है और इतना उसको बताया जाता है कि उसको आगे जाकर के कभी किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होती और उसका कॉन्फिडेंस काफ़ी बिल्डअप हो जाता है। और हमने सात आठ साल यूथ कांग्रेस में दिए और आज यूथ कांग्रेस की देन हूँ मैं, और जो आज इस पद तक मैं पहुँचा हूँ।
देखिए, आपने बताया यूथ कांग्रेस से आप निकलकर इतने बड़े मुकाम पर पहुंचे कि यूथ का सफर आपने तय करके अब आप राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सचिव बने। पूरे राजस्थान का भार आपके कंधों पर डाला गया है। ये एक बहुत बड़ी सोच है। मुझे लगता है कि आपके शीर्ष नेतृत्व की, मुख्यमंत्री जी की, प्रदेश अध्यक्ष की, या आप जिन्हें अपना आइडियल मानते हैं आपके अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष की, कि एक युवा के कंधों पर एक भार डाला जाए कि युवा संपूर्ण राजस्थान में घूमे और कांग्रेस को मजबूत करे।
ये आपकी पहल हो गई। अब मैं ये जानना चाहता हूँ, मेरा, मेरे मन में एक शंका सी है कि यूथ कांग्रेस से निकलने के बाद आप सीनियर कांग्रेस में आ गए, तो क्या राजनीति आपके लिए बिजनेस है या सेवा है? आप क्या राजनीति के माध्यम से आप क्या संदेश देना चाहते हैं?
देखो, बिजनेस तो मैं पहले से ही कर रहा हूँ और व्यापार में लंबे समय हो गया मुझे व्यापार में, और मैं राजनीति को कभी व्यापार से नहीं जोड़ता हूँ। व्यापार अपने जगह पर है और मेरा राजनीतिक करियर में अपनी जगह पर हूँ और सेवा ही मेरा कर्म है और मैं शुरू से लोगों की सेवा करता आया हूँ और जीवन भर मुझे सेवा करना है। और मैं इस युवाओं को एक ही बात कहना चाहूँगा कि युवाओं के कंधों पर वाकई में भार होना भी चाहिए, जिम्मेदारियाँ होनी चाहिए। जिस तरीके से युवा आज मैं देख रहा हूँ, देश युवाओं का है और युवा जिस तरीके से काफ़ी अच्छी बुलंदियों पे भी जा रहे हैं और उनसे हमारे को सीखना चाहिए।
देश युवाओं का है,
और युवा जो उसमें क्षमता है, युवा ट्वेंटी फोर इंटू सेवन काम करने की एक क्षमता रखता है और उसको करना भी चाहिए। और मैं यही मैसेज दूंगा युवाओं को कि काम ही उसका कर्म है।
बिल्कुल कर्म ही पूजा है, ये आपने बहुत अच्छी बात कही। और राजनीति को और व्यापार को अलग रखकर आप जिस तरीके से चल रहे हैं, एक समाज सेवी के रूप में आप उभर रहे हैं, एक राजनेता के रूप में उभर रहे हैं, एक युवा शक्ति के रूप में उभर रहे हैं, ये वाकई में काबिल तारीफ है। मेरा आपसे एक और सवाल है कि राजस्थान में जिस तरह कांग्रेस की सरकार अभी अच्छे काम, अच्छे काम कर रही है, तो माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की सभी योजनाएं जो इस वक्त धरातल पर है, क्या वो पूर्ण रूप से हर व्यक्ति तक पहुंच रही है जो इसके लाभ के लिए मजबूत है, या इसका लाभ जिन व्यक्तियों को मिलना चाहिए उन तक ये योजनाएं पहुंच रही हैं?
देखो, व्यक्ति विशेष को ध्यान में रखते हुए सारी योजनाओं का गहलोत साहब ने किया है और हंड्रेड परसेंट मैं आपको ये कह सकता हूँ कि जिस तरीके से अभी महंगाई राहत कैंप का जो आयोजन हुआ है वो काफ़ी तारीफ़ काबिल है। और एक तरीके से आज चाहे शहर की बात करूँ मैं, चाहे ग्रामीण की बात करूँ, तो काफ़ी लोगों में उत्सव है इस चीज़ का। और इसमें हर वर्ग का आदमी को एक वहाँ पे राहत मिली है और हर व्यक्ति का इसमें काम हुआ है कैंपों के माध्यम से।
बहुत लोगों को गारंटी कार्ड भी दिए जा रहे हैं, सुविधाएं भी दी जा रही हैं।
हाँ, सभी तरह के सारे काम हो रहे हैं, आपको ज़्यादा अच्छे से पता है, आप रहते हैं क्षेत्र में। तो मैं इन जो योजनाओं का जो बात करूँ, मैं ऐसी योजनाओं पूरे देश नहीं विदेश में भी देखने को नहीं मिलेगी और इसको देश नहीं पूरा विदेश भी इसको फॉलो करता है।
तो आपको क्या लगता है फिर से राजस्थान में सरकार रिपीट होगी, रिकॉर्ड टूटेगा, कांग्रेस की सरकार बनेगी, भाजपा को शिकस्त मिलेगी, या अशोक गहलोत जी पिछली बार की तरह हार का सामना करेंगे या फिर जीत का सहरा पहनेंगे?
नहीं, जीत का सेहरा तो गहलोत साहब पहनते आ रहे हैं और इस बार भी डेफिनेटली पहनेंगे। जिस तरीके की मोहब्बत की दुकान अभी कर्नाटक में आपने देखी है, राहुल गांधी जी ने खोली है और राहुल गांधी जी राजस्थान पे पूरा अभी फोकस है और काफ़ी उनकी प्लानिंग चल रही है और जिस तरीके की जो व्यवस्था है और गहलोत साहब का और राहुल गांधी जी का और खड़गे साहब जी का और डोटासरा जी का आज बड़े नेता सारे एकजुट होकर के राजस्थान में चुनाव लड़ेंगे और 200 परसेंट मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ कि यहाँ राजस्थान में सरकार कांग्रेस की रिपीट कर रही है।
राहुल गांधी जी का बहुत बड़ा, आपने मोहब्बत की दुकान की बात की, वाकई में राहुल गांधी ने मोहब्बत की दुकान खोलकर पूरी दुनिया में एक संदेश दिया है कि मोहब्बत से बड़ी कोई चीज नहीं है, मोहब्बत से दुश्मन को भी जीता जा सकता है, मोहब्बत से हर जंग जीती जा सकती है, मोहब्बत से फतेह हासिल की जाती है। राहुल गांधी जी की मोहब्बत की दुकान कर्नाटक में खुली, कर्नाटक में आप लोगों की सरकार बनी, कर्नाटक में आज कांग्रेस की सरकार है, तो राहुल गांधी जी की मोहब्बत की दुकान राजस्थान में भी खुलेगी, आपको यह लगता है? राजस्थान के साथ साथ पाँच स्टेटों के अलग अलग चुनाव हैं, क्या वहाँ पे भी कांग्रेस मोहब्बत की दुकान खोल पाएगी?
देखो, वहाँ का एक्चुअली जो आंकड़े हैं, जिस तरीके के जो आंकड़े आ रहे हैं, चाहे आप मीडिया के माध्यम से ले लो, चाहे जनता के माध्यम से ले लो, या सरकार के माध्यम से जो ले लो, आप जितने सर्वे में, उन सर्वे के आधार पर हंड्रेड परसेंट वहाँ पे कांग्रेस की सरकार बन रही है और बनेगी।
जैसे गहलोत साहब ने पाँच सौ रुपए सिलेंडर की घोषणा की, सौ रुपए ये सौ यूनिट बिजली फ्री की घोषणा की, दो हजार यूनिट किसानों के लिए बिजली फ्री की घोषणा की, महिलाओं के लिए आधा किराया किया, पच्चीस लाख का का इलाज मुफ्त किया, दस लाख रुपए का बीमा और इंदिरा गांधी जो आपकी रसोई योजना है उसमें आठ रुपए में भोजन दे, तो इसका क्या परिणाम राजस्थान में आप देख रहे हैं?
रसोई
क्या लोगों को वाकई में, क्या लोगों को वाकई में इस सुविधा का लाभ मिल रहा है या कुछ इससे वंचित रह रहे हैं? क्या इसकी पूरी मॉनिटरिंग हो रही है या सिर्फ प्रचार सिर्फ प्रचार हो रहा है?
देखो, कांग्रेस पार्टी पूंजीपतियों की पार्टी नहीं है। आज यहाँ पे कांग्रेस पार्टी की जो विचारधारा है और जिस विचारधारा से मैं प्रभावित हूँ, वो वो विचारधारा एक गरीब तबके ऐसा ही लोगों के लिए जानी जाती है कांग्रेस पार्टी। और कांग्रेस पार्टी ने अब तक देश आज़ाद होने के बाद में एक गरीब तबके को जिस निम्न स्तर से जो उठाया है, चाहे आज वो शिक्षा की बात करो, चाहे रोजगार की बात करो, तो आज कांग्रेस पार्टी ने अपने योजनाओं के माध्यम से एक गरीब इंसान को उसके दर्द को महसूस किया है। और आज उसके दर्द के साथ साथ में मैं तो कह रहा हूँ पशुओं का जो आज कोई विचार भी नहीं कर सकता है, वैसी योजनाओं का एक गहलोत सरकार का लाना, हाँ है ना, लिम्पी में जो लाभ मिला है किसानों को, तो वो वाकई में तारीफ काबिल है और जनता इसको अच्छे से जान गई है और समझ गई है और जनता पूरा कांग्रेस पार्टी के साथ में है।
बिल्कुल चालीस हजार रुपए का जो लाभ दे रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी योजना। आज गहलोत साहब ने एक दो दिन पहले ही इक्कीस लाख किसानों का कर्जा माफ किया, अठारह हजार करोड़ का अतिरिक्त भार कांग्रेस सरकार के ऊपर पड़ा है, राजस्थान सरकार के, के ऊपर पड़ा है। तो एक अच्छी पहल है कि भाई कांग्रेस किसानों के लिए भी कर रही है, महिलाओं के लिए भी कर रही है, बुजुर्गों को पेंशन भी दे रही है, युवाओं को भी सशक्त कर रही है। हर तरीके से कांग्रेस सफलता के आयाम स्थापित कर रही है और आम जनता के बीच में लोकप्रिय है। ये हुई आपकी पार्टी की बात, कांग्रेस की बात, सरकार की बात। अब मैं करना चाहूँगा बगरू विधानसभा क्षेत्र में आप काफी टाइम से सक्रिय हैं, हम लोग भी देख रहे हैं, मीडिया चैनल के माध्यम से भी पता चलता है, और कई लोग जब जुड़ते हैं और उनके इंटरव्यू लिए जाते हैं या सोशल मीडिया पे देखा जाता है या जगह जगह हमारे पत्रकार घूमते हैं तो उनको भी लगता है कि कहीं ना कहीं बगरू में एक युवा नेतृत्व की काफी जरूरत है। जिस तरीके से भाजपा, भारतीय जनता पार्टी ने 2013 में और 2018 में एक युवा को मौका दिया था, वह युवा आपके अनुयायी से निकले हुए थे, आपके ही यूथ कांग्रेस के साथी थे, उनको मौका देकर और भारतीय जनता पार्टी ने अपना बनाकर विधायक के रूप में उन्हें प्रस्तुत कर दिया और वो जीते भी। पिछली बार भी वो कुछ वोटों के अंतर से हारे। तो क्या कांग्रेस इस बार अपने उस धरे को समाप्त करके युवा को मौका देगी कि बगरू विधानसभा क्षेत्र में आपका नाम चर्चित है, हमने सुना है और बगरू विधानसभा आप काफी प्रयास भी कर रहे हैं, तो पार्टी का क्या मोरल है? पार्टी के बड़े नेताओं ने क्या आपको कोई संदेश दिया है या आला कमान की तरफ से कोई फरमान है या किसी तरह की कोई बात आपकी हुई है?
देखो, मैं इसमें बताना चाहूँगा कि देश के अंदर पार्टियों ने, चाहे मैं भाजपा की बात करूँ या चाहे कांग्रेस पार्टी की बात करूँ या अन्य किसी पार्टी की बात करूँ, देश के अंदर जो युवा और युवा के कंधों पे आपने बात करी थी बाहर देने की, तो जो युवा के जो कंधे हैं वो वाकई में काफ़ी मजबूत हो गए। आज मैं पहले की बात करूँ और अब की बात करूँ तो अब के युवाओं में जो जोश और जो ऊर्जा जो देखी जी देखी गई है तो वो काफ़ी अच्छी है। और मैं कहता हूँ कि हर पार्टी को एक युवा को मौका देना चाहिए और डेफिनेटली एक युवा की ज़रूरत है, क्योंकि आज बगरू विधानसभा की बात करूँ मैं तो तीन लाख पैंतीस हज़ार आठ सौ इकतालीस जो वोटर है उसमें लगभग 65 परसेंट वोटर जो वो युवा है।
काफी पूरा आंकड़ों का अध्ययन किया है आपने।
युवा हाँ जी, तो काफ़ी हमारा इस पे डिस्कस भी होता है एक यूथ को लेकर के, और हमने एक बूथ पे यूथ की एक अलग मुहिम चलाई है और हम जो बेरोजगार युवा है उनके लिए हम कहीं ना कहीं प्रयासरतन हैं और उनके लिए हम एक स्किल्स डेवलपमेंट को लेकर के हम करियर काउंसलिंग का भी एक प्लान कर रहे हैं और हम युवाओं को जोड़ करके एक राजनीति जो प्लेटफॉर्म है जिससे कहीं ना कहीं एक युवा वंचित रह जाता है, तो उस युवा को हम उस राजनीति प्लेटफॉर्म पे लाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उसका जो पोटेंशियल होता है, उसकी जो क्षमता होती है, वो एक युवा को देखने का उसको मौका दीजिए मौका दिया जाए। तो आज एक इस बगरू विधानसभा में अगर मैं बात करूँ तो आज 2008 से 13 अगर मैं बात करूँ या 13 से 18 की बात करूँ या 18 से 23 की बात करूँ मैं, तो युवा नेतृत्व जो होना चाहिए था वो कहीं ना कहीं अभी बगरू विधानसभा में युवा नेतृत्व नहीं हो पाया।
तो आठ से तेरह तो आपके ही विधायक रहे, कांग्रेस के विधायक रहे,
मैं वही कहना चाह रहा हूँ, मैंने किसी पर्सनल व्यक्तिगत किसी पे टिप्पणी नहीं करी। मैंने कहा कि एक युवा का जो नेतृत्व होना चाहिए वो नेतृत्व आज विधानसभा में कहीं ना कहीं नहीं देखने को मिल रहा है।
मतलब युवाओं को मौका कांग्रेस नहीं दे रही है, ये आपके कहने का मतलब है।
कौन नहीं, युवा कांग्रेस दे मतलब कांग्रेस पार्टी दे रही है, ऐसा नहीं, बट सब जगह नहीं दे रही। जहाँ एक्चुअली विधानसभा का ग्राफ देखा जाए या
कहाँ लॉबिंग में फंस जाती है, कहाँ कंट्रोवर्सी हो जाती है, कहाँ आपस में ऊपरी नेताओं का दबाव रहता है, तो इस वजह से युवाओं को मौका नहीं मिल पाता।
देखो, पार्टी को प्रतिभा देखनी पड़ेगी, आज क्षमता देखनी पड़ेगी, आज कार्यशैली की बात करूं मैं तो कार्यशैली देखनी पड़ेगी, ग्राउंड स्तर पर किन मुद्दों को उठाया जा रहा है, किन मुद्दों पे लड़ा जा रहा है, आज युवा के साथ में कौन युवा खड़े हैं, आज उनका जो एक स्ट्रक्चर की मैं बात करूँ युवाओं की, तो उस पर इतनी डीप में जाकर के जो किसी ने स्टडी करी है वो एक आपके सामने योगेश नागर ने की है। आज जिन युवाओं के साथ में मैं दिन रात एक करता हूँ, एक युवा की जो पीड़ा जो मैं समझ सकता हूँ, मैं खुद एक युवा हूँ, तो काफ़ी यहाँ पे एक युवा जिस आगे स्तर पे जाना चाहिए था वो कहीं ना कहीं वंचित रह गया।
छात्र राजनीति में हमेशा एक मुहावरा चलता है कि तलवारों की धारों पे इतिहास हमारा चलता है, जिस और जवानी चलती है उस और जमाना चलता है। तो आपकी जवानी, आपका युवापन जिस और चलेगा उस और पूरा बगरू चलेगा। क्या आपको आशा विश्वास है?
डेफिनेटली मेरी जो जवानी है वो बगरू के नाम है और रहेगी, और मैं बगरू के युवाओं के लिए मैं सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ। बगरू के युवा मेरे साथ खड़े हैं और बगरू के युवाओं के पीछे मैं आज इस इलेक्शन को लड़ूंगा और डेफिनेटली मैं जीत के बताऊंगा और यहाँ एक युवाओं के लिए नए आयाम खड़े करेंगे और बगरू का एक एक युवा अपनी क्षमता को दिखाएगा।
बहुत बढ़िया, मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती और लहरों से डरकर कभी नौका पार नहीं होती। ऐसे युवा सचिव हमारे साथ में मौजूद है। इन्होंने काफी बातें हमें बगरू विधानसभा क्षेत्र के बारे में बताई और काफी सजग बातें थी, काफी मजबूत बातें थी कि युवाओं के लिए इस तरह का आधार रखने वाला व्यक्ति अगर क्षेत्र से चुनकर जाता है तो वाकई में क्षेत्र का उद्धार होगा, क्षेत्र तरक्की करेगा, ये हम सब मानते हैं। मेरा एक अगला सवाल, आप राजनीति में, राजनीति में किस नेता को अपना आइडियल मानते हैं, किस नेता से आप प्रभावित हैं?
हम्म। हम्म। नहीं, मैं सबसे पहले अपने राहुल गांधी जी को आइडल मानता हूं कि जिस प्लेटफॉर्म से मैं राजनीति में आया हूं वो एक राहुल गांधी जी की देन है, राहुल गांधी जी की एक सोच है और राहुल गांधी जी की सोच से मैं प्रभावित हूँ। आज जो उनके अंदर जो एनर्जी है और जिस एनर्जी के साथ में वो आज भी काम करते हैं, उसी एनर्जी को हम देखते हैं, हमें हमारे अंदर खुद के अंदर एक एनर्जी, उनकी एक बॉडी लैंग्वेज को देख करके एनर्जी आती है। और मैं पूरा काफ़ी तेरह चौदह साल से राहुल गांधी जी को फॉलो कर रहा हूँ। आप मेरा सोशल मीडिया ट्विटर उठा करके देखें तो सबसे ज़्यादा मेरे फ्रेंड फॉलोइंग राहुल गांधी जी के पीछे है।
तो राहुल गांधी क्या इस देश का भविष्य बनेंगे? क्या राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनेंगे?
हंड्रेड परसेंट बनेंगे, दूसरा ऑप्शन ही नहीं इस देश में, राहुल गांधी ही बनेंगे।
लोग कह रहे हैं मोदी इस देश के भगवान है, मोदी का मंदिर बनना चाहिए, मोदी की पूजा होनी चाहिए, मोदी ही सर्वे सर्वा है। तो क्या राहुल गांधी अपनी मोहब्बत की दुकान से इस चीज को खत्म कर पाएंगे?
हंड्रेड परसेंट खत्म कर दिया है। मोदी जी के लिए मैं अब क्या शब्दों का चयन करूं, उनके करनी और कथनी में जनता ने सब कुछ देख लिया है। जिस तरीके से लोगों को उन्होंने पागल बनाया है या जिन बातों से वो इस प्रधानमंत्री बने हैं, उनकी कहीं ने एक भी बात कहीं सत्य नहीं है। आज हर एक बेरोजगार की मैं बात करूं, युवाओं के रोजगार की बात करूं, मैं पंद्रह लाख रुपए हर व्यक्ति के खाते की बात करूं, मैं वो सब जुमले बन के रह गए।
देखिए, कांग्रेस भी अपनी योजनाओं के माध्यम से प्रचार कर रही है। इन योजनाओं का धरातल पर उतरकर मजबूती के साथ में लोगों को फायदा मिलना बहुत जरूरी है। चार महीने बाद में इलेक्शन है, इलेक्शन की आपकी क्या तैयारियां हैं? क्या आपकी टीमें पूरी तरीके से बगरू विधानसभा क्षेत्र में लगी हुई हैं?
देखो, तैयारी की ऐसी बात है कि हमारे पास अभी तैयारी के लिए पूरा समय है और मैं लंबे समय से मैं तैयारी कर रहा हूँ, तो मुझे ऐसी ज़्यादा तैयारी की ज़रूरत नहीं है। मैं हर बूथ पे अपने जो टीम है, कांग्रेस के कार्यकर्ता है, और चाहे वार्ड की बात करूँ मैं, चाहे अपने पंचायतों की बात करूँ मैं, चाहे नगर पालिका की बात करूँ मैं, तो लगभग सारे लोग, सारी टीम तैयार है। आज चाहे सोशल मीडिया IT cell की बात करूँ मैं, तो हमारे one two one survey, हाँ, IT का ज़माना है और टेक्नोलॉजी का वाक्य में यूज़ लेना चाहिए।
IT का ही जमाना है आजकल।
मैंने काफ़ी सॉफ्टवेयर भी अपडेट करे हैं, डायरेक्ट कहीं ना कहीं एक युवा को जोड़ने का काम भी किया है। हमने हर बूथ लेवल पे जाकर के लोगों के हर एक समस्या को एक बूथ वाइज में हमने एक कंप्लेन लेटर बनाया, उसमें कंप्लेन लेटर में वो चीज़ें आती भी हमारे पास में। हम कहीं ना कहीं सीएम साहब के पोर्टल पे भी उसको डालते हैं और मेरे स्तर पे मैं अपना काम भी करता हूँ और किसी भी तरह की कोई भी अगर मदद की ज़रूरत पड़ती है युवाओं को तो मैं उनके बीच में हमेशा रहता हूँ।
बगरू के युवाओं के लिए आपके पास क्या योजना है? बगरू का युवा शिक्षा से वंचित हो रहा है, बगरू का युवा रोजगार से वंचित हो रहा है। बगरू इतना बड़ा इंडस्ट्री एरिया है, इतना बड़ा हब है, तो वहाँ का युवा रोजगार के लिए क्यों तड़प रहा है? वहाँ का युवा रोजगार के लिए क्यों बाहर जा रहा है?
देखो
वहाँ का युवा शिक्षा के लिए क्यों बाहर जा रहा है? क्या ऐसा डेवलपमेंट, क्या ऐसी व्यवस्था कांग्रेस के विधायक ने 2008 से 13 में नहीं की, या फिर अब 18 से 23 का समय ये जो निकल रहा है उसमें भी कांग्रेस वहाँ पर कुछ नहीं कर पाई, तो आप वहाँ क्या करने की सोचते हैं?
देखो मुझे तो बहुत सारी प्लानिंग है मेरे पास में और ऐसी व्यवस्था मैं करने जा भी रहा हूँ। और जिस तरीके का जो एक ज्योग्राफिकल ग्राफ की बात करूँ मैं, जो एक एरिया है बगरू विधानसभा का, वो काफ़ी बेहतरीन एरिया है। इसमें काफ़ी करीबन चार से पाँच बड़े इंडस्ट्री एरिया भी आते हैं और काफ़ी अच्छा एरिया है। इसमें काफ़ी युवा की मैं बात करूँ तो युवा इसमें काफ़ी है। तो युवा के लिए अगर देखा जाए तो इतने बड़े कॉलेज और कैंपस और इंस्टीट्यूट की बात करें अपन, तो वो काफ़ी जो चीज़ होनी चाहिए थी वो अभी देखी नहीं जा रही है। तो कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों को देखते हुए हम एक जो युवा है वो उसके वहाँ पे हम
सरकार होने के बावजूद भी विधायक नहीं कर पा रहे हैं आपके।
अब वो अपनी एक समझ होती है, अपनी एक प्लानिंग होती है, अपने एक स्किल्स होते हैं, तो हर व्यक्ति अपने हिसाब से सोचता है और अपने हिसाब से करता है। तो आज गंगा देवी जी जो है अपने उनके विवेक में जो चीज़ें होती है, जो दिमाग में होती है, वो करती है। आज जो मैं मेरी बात करूँ तो मैं अलग तरीके से नहीं, मैं अच्छा तो नहीं कह सकता उसको, जो होना चाहिए था वो काम अभी तक नहीं हुआ है।
तो अच्छा काम हो रहा है बगरू में अभी।
कहीं ना कहीं अच्छे कॉलेजेस, अच्छे इंस्टीट्यूट और अच्छी जो संस्थाएं जो आनी चाहिए थी, जो अच्छे एमएनसी आनी चाहिए थी, एक जो बगरू के लोगों को जो रोजगार मिलना चाहिए था वो बगरू के नहीं मिल करके बाहर वालों को मिल रहा है।
देखिए, आपने बहुत अच्छी बात की, बाहर वालों को मिल रहा है, यह चीज आप खत्म करेंगे। आप बगरू में रोजगार भी डेवलप करेंगे, बगरू में एजुकेशन भी डेवलप करेंगे, और बगरू का बच्चा, बगरू का युवा बगरू में ही रहकर रोजगार का फायदा लेगा, शिक्षा का फायदा लेगा और अपने परिवार को खुशहाल करेगा।
आपकी बहुत अच्छी सोच और बहुत अच्छे विचार आज हमने जनता के सामने रखे। हमारे परिवार के लोग अतुल्य संसार से जुड़े हुए हैं और युवा नेता योगेश नागर जी जो हमारे साथ हैं, उन्होंने अपने विचार रखे और बगरू विधानसभा क्षेत्र के लिए जितना कुछ ये अभी सोच रहे हैं उससे ज्यादा ये करने की ताकत रखते हैं। मौका मिलना चाहिए और युवा को मौका कांग्रेस देगी, ऐसा हम भी सोचते हैं, पूरा देश सोचता है, क्योंकि राहुल गांधी की मोहब्बत की दुकान पूरे हिंदुस्तान में चल रही है। तो राहुल गांधी एक युवा को आ, मुझे लगता है मौका आ, देंगे, जिस तरीके से प्रदेश सचिव बनाकर इन्होंने मौका दिया है। तो गांधी के सिद्धांतों पर चलना राहुल गांधी जी ने शुरू कर दिया। नेहरू जी के करे हुए कामों को वो आगे बढ़ा रहे हैं। इंदिरा जी का लोहा जो पूरा हिंदुस्तान मानता था, पूरा विदेश मानता था, उसको वो आगे मजबूती से प्रस्तुत कर रहे हैं। सोनिया गांधी के त्याग को भी वो प्रस्तुत कर रहे हैं। तो गांधी के सिद्धांतों पर चलने का प्रण है आपका? अहिंसा का सिद्धांत, सत्य का सिद्धांत, ईमानदारी का सिद्धांत, कर्तव्य निष्ठा का सिद्धांत, क्या गांधी के सिद्धांतों पर आप चल पाएंगे?
देखो, हम सब गांधी के अनुयायी हैं और गांधी जी को हम लंबे समय से फॉलो कर रहे हैं। चाहे नेहरू जी की बात करें, चाहे इंदिरा जी की बात करें, चाहे राजीव जी की बात करें, सब मेरे आइडल हैं ये और मैं इनको काफ़ी, इनके लिए पढ़ता भी उनको मैं और इनसे मुझे काफ़ी सीखने को मिलता है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए मेरे अंदर भी काफ़ी कॉन्फिडेंस आता है और मन करता है मेरा भी कि मैं क्षेत्र में और अच्छे से अच्छा बेहतरीन कर पाऊँ, लोगों के लिए अच्छे से अच्छा कर पाऊँ और जीवन में सोच लिया अब कि कुछ बड़ा करना है और लोगों के लिए करना है और उसी कड़ी में मैं आगे चल रहा हूँ और अंत तक मैं ये सब प्रयास करता रहूँगा और लोगों की मदद और लोगों की सहायता करता रहूँगा और लोगों के काम करता रहूँगा।
गांधी के सिद्धांतों पर चलने का आपने प्रण लिया है, क्योंकि भारत को, इस मातृभूमि को गांधी के नाम से ही जाना जाता है और गांधी के अनुयायियों को सदा ये हिंदुस्तान सलाम करता है, सदा ये हिंदुस्तान सलाम करता है। बहुत बहुत धन्यवाद योगेश नागर जी, आज आपने हमारे स्टूडियो में इंटरव्यू दिया, ये बहुत ही अच्छी बात है और आगे आप इस तरह सफलता के नए आयाम स्थापित करें। हम सब अतुल्य संसार की यही मंगल कामना है। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर।